कि मेरा मकसद हंगामा खड़ा करना नहीं सुर्ते हालाथ बदलने चाहिए सुर्ते बदलने के लिए हम हमें लड़ना था और यदि हमने सत्ता की मलाई ही खानी ती तो हम दूस्य चोटाला को छोड़ कर आए वंधा स्पोर्ट सरकार को चोड़के आए इस त्था वो बात हमें सुन नहीं पढ़ते हैं जब वीडियो टालोगों कहेंगे गुर्णाम जी कुछ क्या मिला गुर्राम जी को क्याम एक बार गुती से हमारा तो हम लड़ने का जजबा है हम पीछे कदब नहीं रखती हम सबसे बड़ी बात है कि हम मैदान में गए हम कितनी ताकित के साथ लड़े यह बात माइने रखती है यह बात आज भी मैं कहना चाहते हूं जब तक उच्याना की जंता को आ मुझे यह नहीं लगा कि इनका मूड बदला हुआ है यह परिवर्तन चाहते हैं यह सी कि वो देखना चाहते है तब तक को एक जबाब देना चाहते हूं जो स्ट्रगल मैंने तीन साल तक किया है और स्ट तक वादियों की लिष्ट में हमारा पहला नंबर है जाना चाहते हैं और जो चुनाव लड़ सकती है आखिरम इसकी प्रताल करने के लिए सब्सक्राइब करना चाहूंगी पर अभी ऐसा कोई मूड नहीं है क्योंकि आपको पता है कि परस्तितियां लगातार बदल रही हैं सभी पार्टियां सर्वे करवा रही है और हमें नहीं लगता अभी कुछ कैना जल्दबाजी होगा क्योंकि किसी फिल्ड में उतरने से पहले हमें बहुत कुछ त्यारियां करनी पड़ती हैं तो मुझे नही वोट भी है ऐसे जो बड़े बागड बिल्ले हैं उनको निकालने के लिए हमें एक रणनीती त्यार करनी पड़ेगी यदि हम रणनीती बनाने में कामियाब हुए और ये उच्याना की जनता हमें आश्रवाद देने का काम करेगी तो हम जरूर मैदान में होंगे पर अद खब ले और दूसरे नमबर पर जो बात की जाए प्रिंगा खरक राम जी रही और तीसरे नमबर पर कौन थी हो जी वो सुमन हुड़ा थी हां तो मतलब आपको फर्स क्यों चुना क्योंकि किसान ने तिर तो वह भी हर्याना में किसानों असाथ देती है हर जगह अंदरोल की बात डिलसे बोलते हो और आपको जो आपको समह्स्या लगती है उसको पकड़ने के अपके अंदर एक समझ है और आप वेक्या में जो जुड़े हुए उस दरातल के उपर यह कि लगा तार थीन साल से हमने जो मेहनत की है उसका अरज भी मैंजीरों कि इसादत हो गई बार बार हम परिवर्तन करने चाहिए और यह मेरा आज का अगाज नहीं बड़े लंबे टाइम का अगाज है मैं चाहती हूं कि सत्य के अंदर जो सरकार हमारी जो मोद्धी सरकार आपको पता होगा कि 33 पर अक्षन लेकर आए मैं लाओं के लिए अब उसके पास विकास के नाम पर कुछ कर यह उन्होंने एक लोलीपोप निकाला है कि महिलाओं को हम परतिसत आरक्षन देंगे संसद और विधान सभा में पर वो देंगे जन गन्ना के बाद यानि हमें बेवकूप समझ रखा क्या इस सरकार ने हम बिलकुल बेवकूप नहीं हम कहेंगे चाहे कोई पूर से इस सरका के अंदर महिलाओं की इन लोगों ने अत्याचार किया है विर्यान माठी के रिए हम नहीं चाहेंगे कि कोई भी महिला इनको वोटिंग करें आप उचाना से चुनाव लड़ते हैं क्या आपने किसानों से बात करेंगे इसके इसके वीसे में और किसानों को आपको कितना चाहिए पर खर्चे के रूप में मानती हूँ कि किसान कहीं न कहीं कमजोर है क्योंकि यह दोनों बहुबली हैं यहां के और यदि सरकार को गिराना है तो जो आम पबलिक है उन्होंने हमारा साथ देना होगा उन्होंने यदि यहीं कि 1500 में यदि वोट बेचने हैं तो यहां ना तसिलदार होगा इस सडक में गड़े मिलेंगे ना रोजगार होगा ना खाने के लिए अन होगा यदि इन लोगों को चाहिए परिवर्तन यानि इन लोगों को सारी चीजे चाहिए जो दरातल से जुड़े हुए लोग है उनको संसद और विधान सभा भेजना कि जुरूरी नहीं कि शिक्किमो कि कe लावा कोई और बufen के लड़े और दिल से हमारी पहर वीधान सभाए क्योंकि में ये समझ पारिऑ हुए 15 साल से लगाता कि लड़ रहे हैン मजदूर लड़ रहे हैं वफारी लड़ रहे हैं महिला लड़ रहे हैं पर कुछ बढ़ाओ क कि हमारी कहीं सुनाई नहीं सरकार कोई भी हो तो हम चाहते हैं कि हमारे कुछ जैसे इन लोगों ने की इंडिया बनाया तो शिंक्त मोर्चा का भी एक कोई ऐसा ही बैनर त्यार किया जाए जिसके थरू ये डिकलेर करें अपने कैंडिडेट या तो जो आने वाली सत्तापक्स की पार्टी है वो हमें कुछ सीटे दे और यदि वो सीटे नहीं देना चाहती तो हम ये है कि हम अलग से लड़े हो सकता है पांस साल में एक वी सीट ना आए हो सकता है दस साल में आए क्योंकि पेड़ लगाता ही फ़ल नहीं लग सकता पर हमें महंत करनी पड़ेगी यदि इस देश को इस पर देश को बचाना है तो शिंक्त मोर्चे को मैं मानती हूं कि मैदान में आना चाहिए क्योंकि पार्टिया तो गई डर रहे हैं कि सो परसेंट आप उचाने चनाव लड़ें लड़ेंगे नहीं ऐसा मन नहीं है पर ये भी है कि हम मना भी नहीं करेंगे क्योंकि यदि मैं आज मना करती हूं कुछ परस्तितियां ऐसी होती है कि हालात बदलने के लिए मेरा मकसद मैं कई बार कहती हूं आपको पता है कि मीडिया के थरू भी कहती हूं मैं स्टेज से भी कहती हूं कि मेर मकसद हंगामा खड़ा करना नहीं सूर्ते हालात बदलने चाहिए सूर्ते हालात बदलने के लिए हम दो कदम आगे भी बढ़ सकते हैं और दो कदम पिछे भी हट सकते हैं हमें यह लगा हमसे मजबूत कैंडिडेट कोई दूसरा है और यह बीजेपी को हराने के लिए से यह बात है कि वह एक सप्ताधारी प्रिवार से रहे हम एक नोर्मल प्रिवार से जब आपने देखा होगा जो पंजाब है वह बड़े-बड़े जो दुरंदर थे उनको ताना साही हम मान सकते हैं वह लोग धरा साही करें हैं लोगोंने सबसे बड़ी बात है भगवान और जनता भगवान जिस दिन यह आश्रिवात देगी दुनिया की कोई ताकत नहीं कोई पैसा नहीं तो आम जनता से यह कहते हूं कि इन लोगों का पैसा भी लुटो यह जो आपको दे रहे हैं वह बिलो पर इनको वोट मत दो हमने कल भी कहा था मैं आगे भी कहूंगी कि हमें वोट का दिकार मिला है जिस दिन हमें इस उंगली का सही स्थेमाल करना आ गया उधनी इस देश की तकदीर और तकदीर और तस्वीर बदलने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा कि पहले पार्टी में रहे हैं सब्सक्राइब नीचे नीचे जिसे बात होगी हो और का बोल देगा आप चुना लड़ो मेरी बास सुनों जेजेपी और बीजेपी से मुझे नवरता है मैं तो यह चाहती हूं कि इन लोगों से भी हमारा कोई राम राम भी ना हो और दूसरी कि मलाई ही खानी थी तो हम दूस्यन चोटाला को छोड़ के आए ओंदा स्पोर्ट सरकार को चोड़ के आए सत्ता सिन सरकार को चोड़ के आए मुझे कोई जुरूरत नहीं थी इन सटकों की इन गलियारों की खाक चानने की पर मैं यहां कुछ ना कुछ बदलने के लिए सबसे पहले तो रोजगार की उपर द्यान दूंगी क्योंकि मेरा मकसद नहीं होगा कि शड़के बनाना है बिल्डिंग बनाना है जो मूल बुत्स वीदा इनसान को जीने के लिए उनके उपर काम करना चाहूंगी सबसे पहली होगी हमारे लिए सुरक्षा मैं यह चाहती हूं कि रात के 12 बज़े भी महीला सुरक्षित हो वो कहीं भी आजास के जादा नहीं मैं बदल पाऊंगी तो उचाना का महला ऐसा होगा कि यहां की महीला यहां की बेटियां सुरक्षित अपने आपको महसूस करेंगी और जितना भी होशकागा मैं रोजगार पे सिख्षा पे स्वेस्टे के उपर काम करने का काम करूंगी और यहां की आवाज हम कुछ ना कर पाए क्योंकि बहुत सी वही बात है कि इनसान कहां तक लड़ेगा हम जैसे वीचारों के 10-20 लोग आए तो हम दिल्ली को और चंडिगड़ को दहलाने का काम करेंगे यदि हम अकेले गए 30-30 आरक्षण दे दिया 50% आरक्षण दे दिया मुझे काग्च्व का रकषण नहीं चाहिए हमें अरक्षण धरातल पे चाहिए हमें बराबर का दिकार चाहिए और बराबर का मान समान चाहिए दीग दैसे के स्टार्डिक में आवन बता था कि 54% आपको वोट मिले थे और के वह तो वक्त है कि मेरा काम में नहीं को करती है जाहिए उनिघ्रे लाख कर सकती है हमें को वह अजाधी देना चाहिए जहां को नो कि इस स्टेश्ट के उरिष समाज का उधार कर सके हमें महिलाओं को एक हाथी की तरह एक बेल से बांदने की जरूरत नहीं है महिलाओं के अंदर इतनी ताकत होती है कि वह सक्षात अपने आपको लगस्मी है कालिये उसके अंदर सारी ताकते हैं पर हम उसको हमेशा नेगटिफ लेत करते हूं यदि आप लोगों को बदलाओ नहीं चाहिए आप लोगों को ऐसे ही दर-दर बटकना है आप लोगों को ऐसे ही आशडियम तसीलदार डॉक्टरों के लिए धक्के खाने हैं तो आप जो यह दो लोग है इनको चाये पाणी पिलाई और इन दोनों बागडबिलोर श हारजीत कोई मांइने नहीं रखती हम सबसे बड़ी बात यहा है कि हम मैदान चाहते हैं सब्सक्राइब्स वीडिय Cambridge लों कहेंगे गुर्णाम जी को क्या मिला गुरूर्णाम जी को यह मिला गलती से हमारे रेख सिडेंट होगया तो क्या हम दूबारा सुवारी नहीं करते हौर दूबारा भी सुवारी से ही कोई हो हम किसी गरीब के मजदूर के आम पबलीक में से किसी को नहीं मतलब उस प्लेट फारम पे देखना चाहते उस विदान सबायासन सद में नहीं देखना चाहते तो मैं बिल्कुल नहीं आऊंगी दिखिए बहुत सारे लोग मैं यह वी विचार हों कि जो डोक्टर से कर रही थी ? इसको मैं यह नहीं कह सकती समाज Wong के लिए किया क्योंकि पर्टियों के लिए लिए किया वो मैंने खुद के लिए यह dipping के लिए क्या पर जो आज में से कर रहे हु करई हूं इच आघर बरीं होग में इनके बागद कहीं मैं यह करणा चाती हूं बार बार सफाई देनी चाती हूं बार बार सफाई लोग मुझे से मांगते हूं जलने भी त्गे दिया है। और हमनी यह लगता कि हमेंं जेडरों के सलाओं रहें जैडरों सलाके पीछे बिप्छे समन्गालह, हम नहीं हमना लगता कि हमें खुल्ल arguments क्या है कि से बाइने प्ता है एकMR प्तारी लस्त बने ही to be तो यह हमारी जय जनता भगवान होती है इसको सोचना चाहिए क्या तो फिलाल ब्याद दे सकते हैं दौक्टर सिंक्यम वहां था नेत्री है और दोस्तों क्या कुछ लगता है जो अभी हमने में डौक्टर शिक्किम से बात की उनकी पातों से आपने देख वी आपके कहीं नहीं नहीं कहीं वाक्ते में जाना हलके से सब्सक्राइब दोस्तों क्या कुछ कहेंगे आप इस वीडियों के तो कुमेंड वोग्च महादम से आप अपड़ी राए जरूरत हम फिर हाद किसी ने कंटेंट के साथ धन्दवाद